हाँ तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर सभी का स्वागत करते हैं हमारे और आपके इस प्यारे से परिवार जय महादेव Vidyakul पे। बेटा आज जो मैं क्लास लेके आया हूँ, आज जो वीडियो लेके आया हूँ, बहुत ही शानदार वीडियो होने वाली है कक्षा 12 के विद्यार्थी के लिए। कक्षा 12 का वो विद्यार्थी जो इस साल पेपर देगा उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आज हम लोग जो आपकी फिजिक्स की पहली यूनिट है संपूर्ण विद्युत, यानी विद्युत के एक एक फार्मूले को याद कर लेंगे और इस वीडियो के बाद आपको कोई दूसरी वीडियो नहीं देखनी है, आपको सारे फार्मूले पूरी तरीके से याद हो जाएंगे। तो आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा और ध्यान से पूरे फार्मूलों को याद करते चलेंगे और एक एक फार्मूले को समझते चलेंगे। तो सबसे पहला फार्मूला बेटा, जब भी हम किसी वस्तु में आवेश की गणना करते हैं तो इसके लिए फार्मूला होता है Q बराबर एन ई। Q बराबर यानी Q क्या है, वस्तु में आवेश, N होता है इलेक्ट्रॉन की संख्या और E होता है इलेक्ट्रॉन का आवेश, जिसका मान होता है one point six ten to power minus nineteen. ठीक है, दो बातें यहाँ पे और आपको ध्यान रखनी है कि जब भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो वस्तु में धनावेश होगा, और जब वस्तु में इलेक्ट्रॉन की अधिकता होगी यानी इलेक्ट्रॉन कहीं से आ जाएंगे तो वस्तु में ऋण आवेश हो जाएगा। ठीक है, तो किसी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की गणना, आवेश की गणना ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं दो आवेशों के बीच लगने वाले बल के लिए। इसके लिए बड़ा फॉर्म, फेमस Formula है कूलाम का नियम। क्या होता है, यह बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर. और अगर आवेशों के बीच में कोई और माध्यम हो जाएगा, हवा या निर्वात होगा, तो ये Formula लगा देंगे। अगर आवेशों के बीच कोई माध्यम हो जाएगा तो यही Formula बन जाएगा one by four pi epsilon naught K Q one Q two बटे आर स्क्वायर. ठीक है, क्लियर होना चाहिए आपको। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो इसका Formula होता है E बराबर F by Q naught. F क्या है, परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल, और क्यू not क्या है, परीक्षण आवेश। और इसी फॉर्मूले से बेटा हम निकाल लेते हैं किसी विद्युत क्षेत्र में आवेशित कण पर लगने वाले बल का Formula, वो क्या हो जाता है, एफ बराबर क्यू ई। क्या Formula बन जाता है, एफ बराबर क्यू ई। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। तो अगला Formula हमारे पास क्या है, किसी बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, कोई बिंदु आवेश है उसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो Formula है E बराबर one by four pi epsilon naught Q बाटे आर स्क्वायर. देखो बेटा एक एक Formula याद कर लेना है, आपको न्यूमेरिकल में बहुत हेल्प मिलेगी। जब भी आप सभी न्यूमेरिकल लगाते हैं तो आपके दिमाग में Formula नहीं आ पाता है, तो आज आप इस पूरी वीडियो से एक एक फॉर्मूले को याद कर लेंगे और इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। ठीक है, चलिए, और अगर हम कहीं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिणामी निकालेंगे तो vector equals to vector E one plus vector E two plus vector E three, अर्थात यहाँ पर वेक्टर फॉर्म में दोनों को जोड़ा जाता है। ठीक है, रेखीय आवेश घनत्व का Formula होता है बेटा लैम्डा बराबर क्यू बटा एल। लैम्डा होता है रेखीय आवेश घनत्व जिसका मात्रक होता है कूलाम प्रति मीटर। ठीक है, चलिए क्षेत्रीय आवेश घनत्व या हम कहें पृष्ठीय आवेश घनत्व, सिग्मा से लिखते हैं, Formula होता है क्यू बाई ए। परिभाषा होती है एकांक क्षेत्रफल पर में आवेश संचित आवेश की मात्रा को पृष्ठीय आवेश घनत्व कहते हैं, मात्रक हो जाता है इसका कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर। ठीक है, अगला हमारे पास Formula है आयतन आवेश घनत्व का। किसका Formula है बेटा? आयतन आवेश घनत्व का, रो बराबर क्यू बटा बी, और इसका मात्रक होता है कूलाम प्रति मीटर क्यूब, कूलाम प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत द्विध्रुव क्या होता है? जब दो बराबर परंतु विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर रखे हों तो उस निकाय को विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। और उसमें विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का Formula है P बराबर Q into two L. क्या Formula है? P बराबर Q into two L. यहाँ पर Q क्या है? आवेश है, टू एल होता है आवेशों के बीच की दूरी, ऐसा कुछ। एक प्लस Q आवेश होगा और एक माइनस Q आवेश होगा, इन दोनों के बीच की दूरी को हम लोग क्या कंसीडर करते हैं? टू एल। तो ये हो जाता है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का Formula. दो बहुत ही महत्वपूर्ण फॉर्मूले और इस चैप्टर के ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण डेरिवेशन भी हैं कि विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का Formula है E बराबर one by four pi epsilon naught P बटा आर क्यूब. यहाँ P क्या है बेटा? तो P है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है। विद्युत द्विध्रुव के जब हम निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे तो one by four pi epsilon naught two P बटा आर क्यूब, क्या हो जाएगा? टू पी बटा आर क्यूब, ठीक है। ये दोनों डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। उसके बाद विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाला बल युग्म आघूर्ण, क्या बेटा? बल युग्म आघूर्ण टाउ बराबर होता है P cross E, P cross E, या इसी फॉर्मूले को हम ऐसे भी लिख सकते हैं tau equals to P sine theta. Tau बराबर क्या लिखेंगे? पी साइन थीटा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों को सारे फॉर्मूले तैयार कर लेना है और याद कर लेना, ये फॉर्मूले आपके दिमाग में एकदम बैठे होना चाहिए, ठीक है। और बाकी आप सभी मन लगा के पढ़ाई करते रहें, क्योंकि आपके लिए एक बहुत ही बड़ा त्योहार लेकर के कल मैं दिन के बारह बजे, सॉरी कल बारह अगस्त को लेके आ रहा हूं आप सभी के लिए एक बहुत बड़ा त्योहार। रात आठ बजे वो त्योहार होगा आजादी का। और किस चीज से मिलेगी आपको आजादी? वो आजादी होगी बेटा गुलामी की, वो आजादी होगी गरीबी की, वो आजादी होगी अशिक्षा की। तो आजादी के संबंध में एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट लेके हम आ रहे हैं कल रात आठ बजे, तो आप सभी जुड़ना ना भूलें अपने प्यारे से चैनल जय महादेव Vidyakul पे। रात आठ बजे आप सभी को मिलेगी आजादी, और आजादी के इस त्योहार को हम सब मिलकर मनाएंगे, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। तो अगला क्या है बेटा? समतल कोण का Formula हम लोग याद करेंगे। कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। क्या Formula होता है? चाप बटे त्रिज्या। घन कोण का Formula हम लोग याद करेंगे, क्षेत्रफल बटे त्रिज्या स्क्वायर। घन कोण का Formula क्या है? क्षेत्रफल बटे त्रिज्या का स्क्वायर, क्षेत्रफल बटे त्रिज्या का स्क्वायर, ठीक है।
विद्युत फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स क्या है? किसी पृष्ठ से गुजरने वाली विद्युत बल रेखाओं की संख्या फाई बराबर ई ए कॉस थीटा, फाई बराबर E A cos theta. Theta क्या है? ई और ए के बीच का कोण, ठीक है। गॉस की प्रमेय क्या कहती है? किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल फ्लक्स, उसके भीतर आवेश का वन बाई एप्सिलॉन not, तो फाई बराबर हो जाता है one by epsilon naught into Q, ठीक है। ये गॉस की प्रमेय से हमें एक संबंध मिल जाता है। अच्छा, दो हम Formula यहाँ पे और लिख के लाए हैं। अनंत लंबाई के तार के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, किसके कारण? अनंत लंबाई का तार है, उसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का Formula है one by four pi epsilon naught two lambda by R. यहाँ लैम्डा क्या होता है? रेखीय आवेश घनत्व। लैम्डा क्या है? रेखीय आवेश घनत्व, ठीक है। आवेशित चादर के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, कोई एक चादर हो आवेशित हो तो उसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का Formula है ई बराबर sigma upon two epsilon naught, sigma upon two epsilon naught, ठीक है। सिग्मा क्या है? पृष्ठीय आवेश घनत्व। फिर आते हैं आवेशित गोली कोश। बेटा यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन रहता है, एक तो आवेशित गोली कोश है और दूसरा आवेशित अचालक गोला है, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूजन आपको दूर हो जाना चाहिए, इसीलिए मैंने एक स्लाइड पे दोनों फॉर्मूले लिखे हैं। आवेशित गोली कोश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम तीन जगह पे निकालते हैं, एक निकालते हैं बाह्य बिंदु पर, एक उसके पृष्ठ पर, एक निकालते हैं आंतरिक बिंदु पर। तो बाह्य बिंदु पर ई बराबर होता है आवेशित गोली कोश के कारण sigma upon epsilon naught capital R square बटे small R square. Capital R बताओ यहाँ पे क्या होता है? कैपिटल आर होती है त्रिज्या और स्मॉल are होती है दूरी, ठीक है। पृष्ठ पर होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not, और इस तरह आंतरिक बिंदु पर क्या होता है? जीरो होता है। आवेशित गोली कोश के आंतरिक बिंदु पर क्या होता है? जीरो। आवेशित अचालक गोले के आंतरिक बिंदु पर क्या होता है? जीरो। आंतरिक बिंदु पर दोनों में जीरो होता है। ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन सकते हैं तो उसका भी आप जवाब बहुत ही बेहतरीन तरीके से दे लेंगे। आवेशित अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करूं तो ई बराबर rho upon epsilon naught R cube बटे थ्री are square. हालांकि इस पे जल्दी न्यूमेरिकल नहीं पूछा जाता, फिर भी आपको याद रहना चाहिए। Formula याद कैसे करना है ये आप सभी समझें कि आपको बिना फॉर्मूले को कुछ नहीं होने वाला बेटा। पृष्ठ पर sigma upon rho upon epsilon naught capital R by three, आंतरिक बिंदु पर मैंने बता दिया आपको जीरो ही होना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं विद्युत विभव का Formula क्या है। किसका Formula? विद्युत विभव का। तो विभव का Formula V बराबर W upon Q naught, और इसका मात्रक होता है जूल प्रति कूलाम, या बेटा इसी को हम लोग वोल्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? वोल्ट कहते हैं। क्लियर रहेगा सबको। बिंदु आवेश के कारण विद्युत विभव का Formula ये होता है V बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटा आर। और जब भी हम किसी दो या दो से अधिक विभवों का परिणामी निकालते हैं, तो उसके लिए V बराबर Formula है V1 plus V two plus V three plus V four. जितने भी विभव होंगे उनको हम जोड़ते चले जाएंगे, वो हो जाएगा सभी विभवों का परिणामी। ठीक है, अगला Formula हमारे पास किसका है? स्थिर विद्युत विभव, स्थिर विद्युत विद्युत स्थितिज ऊर्जा, यानी विद्युत स्थितिज ऊर्जा का Formula है। क्या Formula है? U बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर, यानी दो आवेश Q one Q to एक दूसरे से जब आर दूरी पर रखे होंगे तो उनके बीच कितनी ऊर्जा होगी भाई? तो one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर हो जाएगी। ठीक है, अच्छा, विभव प्रवणता का Formula क्या है? विभव प्रवणता का Formula होता है विभव में परिवर्तन बटे दूरी में परिवर्तन। इसकी परिभाषा भी यही होती है कि दूरी के सापेक्ष विभव में परिवर्तन को विभव प्रवणता कहते हैं। ठीक है, या इसी का Formula E बराबर होता है minus delta V by delta X. ठीक है, मैं बच्चों को बोलता हूं कि बेटा Formula याद कर लो, बेटा Formula याद कर लो, तो बच्चों को सबसे बड़ी समस्या होती है कि Formula एक कोई ऐसी जगह नहीं होती जहां पे सारे फॉर्मूले मिल जाएं। इसीलिए ये वीडियो लेके आए हैं कि आपको एक एक यूनिट के सारे फॉर्मूले मैं याद कराता इसी तरह चलूंगा। ठीक है, विभव प्रवणता के बाद बेटा विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत विभव क्या होता है? विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत विभव क्या होता है? तो Formula है one upon four pi epsilon naught P बटा आर स्क्वायर. और निरक्ष पर कितना होता है? तो निरक्ष पर जीरो होता है। विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्ष पर विभव वो है और निरक्ष पर विभव क्या है? जीरो है। अगला Formula है विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का Formula. तो W बराबर P E one minus cos theta. क्या Formula? W बराबर P E one minus cos theta. अच्छा, फिर आते हैं विद्युत धारिता का Formula क्या है? C बटा C बराबर Q बटा V। और धारिता का मात्रक क्या होता है? फैरड। धारिता का मात्रक क्या होता है? फैरड। ठीक है, और जब हम विलगित गोली चालक की धारिता निकालते हैं तो इसका Formula होता है C बराबर four pi epsilon naught A, यानी कोई गोली चालक हो जिसकी त्रिज्या स्मॉल ए हो तो इसकी धारिता का Formula है C बराबर four pi epsilon naught A. और अगर इसको किसी माध्यम में रख करके हम इसकी धारिता निकालते हैं तो C बराबर four pi epsilon naught K A formula हो जाता है। ठीक है, यहां तक सारी चीजें आप सभी को समझ में आई होंगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। किसी आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा का Formula क्या है? तो इसके तीन फॉर्मूले होते हैं, half Q V Q into V, या half Q square by C, या हाफ सी वी स्क्वायर. ठीक है, फिर से आ जाओ, आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा का Formula क्या है? हाफ क्यू वी या half Q square by C या हाफ सी वी स्क्वायर. याद रखोगे ना पक्का? याद कर लेना सबको।
अच्छे से। अगला Formula है बेटा कि जब हम दो चालकों को आपस में जोड़ देते हैं, ये दो चालक हैं, इनको हमने किसी सुचालक तार से आपस में जोड़ दिया, तो जब इनको आपस में जोड़ देते हैं तो इनके बीच विभव बराबर हो जाता है, और वो जो बराबर विभव है उसको हम कहते हैं उभयनिष्ठ विभव। तो उभयनिष्ठ फॉर्म विभव का Formula है C one V one plus C two V two और बटे में C one plus C two, ठीक है, याद रहेगा C one V one plus C two V two upon में C one plus C two. और जब उन दोनों को जोड़ते हैं तो उनके बीच ऊर्जा हानि होती है, उस ऊर्जा हानि का Formula थोड़ा सा कठिन है, सी वन सी टू बटे two C one plus C two into V one plus minus V two का स्क्वायर। ये क्या होती है, ऊर्जा हानि होती है। दो चालकों को जोड़ोगे तो सदैव उनके बीच क्या होगी, ऊर्जा हानि होगी, ठीक है। अब बात करते हैं समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, C बराबर epsilon naught A by D, epsilon naught A by D. A क्या है, समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों का क्षेत्रफल, और डी क्या है, उनके बीच की दूरी। और जब हम उन दोनों प्लेटों के बीच में कोई परावैद्युत पदार्थ भर देते हैं तो वही Formula बन जाता है C बराबर epsilon naught K A by D, C बराबर epsilon naught K A by D. Clear है। आगे चलते हैं, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का Formula जब परावैद्युत पदार्थ आंशिक रूप से भरा हो। देखो तीन फॉर्मूले हैं, जब कुछ ना भरा हो तो C बराबर epsilon naught A by D, जब ठूस ठूस कर परावैद्युत पदार्थ भरा हो C बराबर epsilon naught K A by D हो जाएगा। और जब आंशिक रूप से भरा हो, यानी बीच में मान लो हमने टी चौड़ाई में भर दिया, इतनी बड़ी दूरी थी, हमने टी चौड़ाई में आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ को भर दिया, तो सी बराबर epsilon naught A by D minus T plus T by K formula हो जाएगा। याद रहेगा सब लोगों को बेटा, तो सब लोग याद कर लेना इसे। ऊर्जा घनत्व क्या है, एकांक आयतन में संचित ऊर्जा ही ऊर्जा घनत्व कहलाती है, इसे यू के से लिखते हैं। Formula है half epsilon naught K E square, half epsilon naught K E square. E है वैद्युत क्षेत्र, के है परावैद्युतांक, ठीक है, और यू के क्या है, ऊर्जा घनत्व है। अब श्रेणी क्रम में धारिता जब हम लोग निकालते हैं तो Formula होता है वन बाई सी बराबर one by C one plus one by C two plus one by C three. श्रेणी क्रम में ये Formula चलेगा। समांतर क्रम में संधारित्रों के संयोजन से अगर धारिता निकालेंगे तो सी बराबर C one C two plus C three plus C four ऐसे लगा लेंगे। विद्युत धारा आ जाता है, इसका Formula I बराबर क्यू बाई टी होता है, ये सबको याद है, मात्रक कूलाम प्रति सेकंड होता है या इसको हम एम्पियर भी कहते हैं। आगे चलते हैं, धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई बार डेरिवेशन भी आता है और इस पर न्यूमेरिकल भी आते हैं। धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध का Formula है आई बराबर N E A V D, क्या Formula है बेटा? आई बराबर यानी ई ए वी डी। और धारा घनत्व का Formula है जे बराबर आई अपॉन ए। धारा घनत्व का Formula क्या है? जे बराबर आई अपॉन ए, या इसी में आई की ये वैल्यू रख दोगे तो ये Formula N E V D हो जाता है, जे बराबर एन ई वी डी। तो ये Formula हो जाएगा बेटा, हम कहें कि धारा घनत्व अनुगमन वेग का, धारा घनत्व बताओ किसका, अनुगमन वेग का Formula हो जाएगा ये वाला कि जे बराबर एन ई वी डी। विद्युत प्रतिरोध का Formula या ओम का नियम आर बराबर वी अपॉन आई, और आर का ही एक Formula होता है M L upon N E square A tau. यहाँ एम क्या है? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, एल चालक की लंबाई, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश, ए होता है चालक का क्षेत्रफल और टाउ होता है श्रांतिकाल। दो इलेक्ट्रॉनों के बीच जो लड़ने में समय लगता है उसको कहते हैं श्रांतिकाल। विशिष्ट प्रतिरोध का Formula क्या है? ई अपॉन जे। देखो आपको फार्मूले याद हो ना भैया तो बहुत फायदा है। एक तो बेटा आप न्यूमेरिकल से कभी नहीं फंसोगे, दूसरा आपका सबसे बड़ा फायदा है कि कुछ बात चीजों की परिभाषा फार्मूले में ही होती है। जैसे विशिष्ट प्रतिरोध का Formula मुझे याद है, रो बराबर ई अपॉन जे, तो किसी चालक के सिरों के बीच उत्पन्न विद्युत क्षेत्र और धारा घनत्व के अनुपात को विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। या रो का Formula है आर ए अपॉन में एल, आर ए अपॉन में एल। श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों का संयोजन आर बराबर R one plus R two plus R three dash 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 से करते हैं। श्रेणी क्रम में परिणामी प्रतिरोध इससे निकालते हैं, वन अपॉन आर बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three से निकाल लेते हैं, ठीक है। इसके बाद किसी सेल के विद्युत वाहक बल का Formula क्या है? ई बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू। इसका मात्रक भी बेटा जूल प्रति कूलाम होता है, या इसी को हम लोग वोल्ट कहते हैं, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, बच्चों को बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि ये विद्युत वाहक बल है, बल नहीं है, ये एक तरह से विभवांतर की तरह होता है, इसलिए इसका मात्रक वोल्ट होता है। टर्मिनल विभवांतर विद्युत वाहक बल व आंतरिक प्रतिरोध में संबंध का Formula है E बराबर V plus I R कहो या V बराबर E माइनस I R कहो, ठीक है। उसके बाद आंतरिक प्रतिरोध अगर आप इसी फॉर्मूले से निकालोगे तो स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर ई बटा वी माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। किरचॉफ का पहला नियम क्या कहता है? किसी संधि की ओर आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा, यानी I one plus I two I three आने वाली धारा बराबर I four I five I six जाने वाली धारा। क्लियर है? तो इस तरह से आप लोगों ने आज बहुत ही कम समय में देखो संपूर्ण विद्युत के फॉर्मूले समझ लिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो सभी लोगों को शेयर करना, और सबसे जरूरी बात बेटा एक बार फिर से बता दूं, कल यानी 12 अगस्त को मैं आप लोगों के साथ लेकर आ रहा हूं आजादी। आजादी किस चीज की आजादी? तो आजादी होगी अशिक्षा की आजादी, वो आजादी होगी गरीबी से आजादी, वो आजादी होगी गुलामी से आजादी। तो इस आजादी में इस गुलामी और इस गरीबी की जंजीरों को तोड़ कर के लिए आपके लिए आज़ादी का बहुत बड़ा त्यौहार कल रात आठ बजे यानी 12 अगस्त रात आठ बजे मैं लेकर आ रहा हूं, तो जुड़ना ना भूलें कल रात आठ बजे। और इसी तरह से आप लोग सारे फिजिक्स के फॉर्मूले मैं आपको याद कराता रहूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, धन्यवाद।